Hello dear students, welcome back to our channel Science for 10th। आइए फर्दर कंटिन्यू करते हैं कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स वाला हमारा चैप्टर, जो कि सबसे इजी एक्सप्लेनेशन के साथ और बहुत अच्छे नोट्स के साथ मैं आपको समझा रहा हूँ। फुल एनसीईआरटी आपकी कवर हो रही है इसके अंदर। उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप सोच रहे हो कि आईयूपैक नॉमेनक्लेचर आता है पहले तो, तो वो हम कब करेंगे, वो जब हम ये सारा इस वीडियो के बाद हम आईयूपैक नॉमेनक्लेचर पे आराम से टाइम लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है एंड बहुत ज़्यादा क्वेश्चन उससे पूछे जाते हैं। लेकिन अब जो ये पार्ट हम करने वाले हैं, इससे क्या है कि ऑलमोस्ट सारा चैप्टर आपका खत्म कर दूंगा मैं इसमें, ठीक है। So we are starting with the chemical properties of carbon compounds. Carbon compounds बोले तो हाइड्रोकार्बन्स, हाइड्रोकार्बन्स एंड ऑल्सो उसके अंदर जो मॉडिफिकेशंस होती हैं, जैसे कि हेलो, हेलो ग्रुप्स लग जाते हैं, क्लोरीन, ब्रोमीन, या फिर आपके फंक्शनल ग्रुप्स आ जाते हैं, तो वो सब हम पढ़ने वाले हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ है उसके अंदर हम चार प्रॉपर्टीज़ पढ़ने वाले हैं। Number one is combustion, then second is oxidation, third is addition, fourth is substitution. उसके बाद हम पढ़ेंगे, आ, ऐसे ही करते करते हम इथेनॉल पढ़ेंगे, उसकी प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे, इथेनोइक एसिड पढ़ेंगे, उसकी प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे, ठीक है। And finally will study about soaps and detergents. तो इससे क्या है कि सारा चैप्टर ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा, बस आईयूपैक वाला मैं लास्ट में कवर करवाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले कंबशन से। अब कंबशन क्या होता है, अगेन यार, किसी भी कंपाउंड को जब तुम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाते हो, इस प्रोसेस को कंबशन कहते हैं। साफ सीधी बात। कंबशन का हिंदी में हम बोलते हैं जलाना। अब जलता तो कोई भी सब्सटेंस ऑक्सीजन की प्रेजेंस में है, right, that is why we say कि ऑक्सीजन से रिएक्ट करवाने को कहते हैं कंबशन। यार ये रिएक्शन आपने बचपन से पढ़ा है, C plus O two give C O two, that is carbon को जब कार्बन यानी कोल, कोल को जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाते हैं तब क्या बनता है, C O two. C O two gas liberate होती है और साथ में हीट और लाइट तो आती ही आती है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे है C H four, this is called methane. Methane को जब आप ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाते हो तो आपको क्या बनता है, सी ओ टू बनता है, एच टू ओ यानी वाटर आता है और साथ में हीट एंड लाइट आती ही आती है। सिमिलरली आप जब इथेनॉल, इथेनॉल को जब आप इथेनॉल की कंबशन करते हो यानी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करवाते हो तो क्या प्रोडक्ट्स बनते हैं, सी ओ टू बनता है, एच टू ओ बनता है एंड साथ में हीट एंड लाइट भी लिबरेट होती है। अब इसके अंडर हमें एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ना है कि सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में हम डिफ्रेंशिएट कैसे कर सकते हैं। अब आप बोलोगे कि सर सैचुरेटेड में सारे सिंगल बॉन्ड्स होते हैं, अनसैचुरेटेड में डबल और ट्रिपल बॉन्ड होते हैं। हाँ ये है, but this is chemically no. लेकिन अगर हमें फिजिकली पता लगाना है, ऑब्वियसली अब केमिकल, ये तो माइक्रोस्कोप खोल के तो कोई बैठे नहीं है, है ना। तो अब हमें अगर फिजिकली पता लगाना है कि अच्छा ये वाला हाइड्रोकार्बन सैचुरेटेड है या अनसैचुरेटेड है, तो कैसे करेंगे, हमारे पास एक टेस्ट होता है जिसका नाम है फ्लेम टेस्ट। फ्लेम टेस्ट का मतलब है जब इन कंपाउंड्स का कंबशन करो तो कौन सी कलर की फ्लेम निकलती है। जिस भी जैसे कि अब सैचुरेटेड कंपाउंड्स हैं, ठीक है, उनका जब फ्लेम टेस्ट होता है यानी उन्हें कंबशन अंडरगो करते हैं जब वो, तो कौन सी फ्लेम आती है? Blue, clean blue flame is produced, okay. और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स एक येलो सूटी फ्लेम देते हैं। तो आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए, सैचुरेटेड, सैचुरेटेड मतलब प्योर, प्योर मतलब clean blue flame, and unsaturated मतलब येलो सूटी फ्लेम। सूटी का मतलब क्या है? स्मोक के पार्टिकल्स। बात समझ में आई? अब इसमें भी एक्सेप्शंस है। आपको पता है कि अब जैसे कि saturated hydrocarbons clean blue flame तभी देते हैं जब अबंडेंट यानी काफ़ी ज़्यादा ऑक्सीजन रिच सप्लाई होनी चाहिए, मतलब ऑक्सीजन भर भर के हो तब ये देते हैं, क्योंकि अगर लिमिटेड सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन होती है तब सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स भी येलो सूटी फ्लेम देने लग जाते हैं। क्या बात समझ में आई? तो ये फ्लेम टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है बोर्ड्स पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे बढ़ते हैं। अब ये काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है इसको समझने का फ्लेम टेस्ट को, कि जैसे हम किचन वगैरह में स्टोव यूज़ करते हैं, राइट। तो स्टोव के अंदर आपने देखा होगा होल्स हैं, उन होल्स को क्या कहते हैं? इनलेट्स। ये ना एयर की ट्रांसफ़र के लिए होती है सर, ताकि oxygen rich mixture is burnt, ठीक है। यही रीज़न है ताकि एयर अंदर बाहर होती रहे, ऑक्सीजन का अच्छा खासा फ्यूल मिलता, फ्यूल को ऑक्सीजन मिलती रहे और ऑक्सीजन की अच्छी खासी प्रेजेंस में फ्यूल बर्न हो, तभी एक क्लीन ब्लू फ्लेम आएगी। लेकिन अगर वो इनलेट्स ब्लॉक हो जाते हैं तब क्या होगा? येलो सूटी फ्लेम आपको काली काली टाइप्स होगा, और इसी वजह से जो आपके जो भी आपने बर्तन वगैरह रखा है, अ, स्टोव के ऊपर, वो नीचे से उसकी सरफेस काली हो जाएगी, it will get blackened up. तो यही रीज़न है कि जो इनलेट्स है ना, ये इनलेट्स को हम एयर होल्स भी कहते हैं, जिनसे एयर पास होती रहती है, यानी ऑक्सीजन आती रहती है। अगर वो ब्लॉक हो जाएगी तो आपका फ्यूल वेस्ट होगा। फ्यूल वेस्ट क्यों होगा? क्योंकि वो बर्न ही नहीं हो रहा, वो लिमिटेड सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन में बर्न हो रहा है। इसकी वजह से क्या हो रहा है, येलो सूटी फ्लेम आ रही है, उसकी वजह से कुकिंग वेसल्स के नीचे जो ब्लैक ब्लैक जम रहा है। बात समझ में आ रही है? इसीलिए एयर होल्स को क्लीन करना बहुत ज़रूरी है time to time. Okay, next reaction पे आते हैं, Oxidation. Oxidation के अंदर आपको बस एक रिएक्शन याद होना चाहिए कि इथेनॉल की Oxidation. देखो इथेनॉल का हमने देखा बर्निंग कैसे होती है, अब हम देखेंगे Oxidation कैसे होती है। सबसे पहले तो Oxidation क्या होता है? Oxidation मतलब नाम से पता लग रहा है, ऑक्साइ-, ऑक्सीडाइज करना और ऑक्सीजन का एडिशन करना कंपाउंड में, ऐड करना ऑक्सीजन को, ठीक है। तो अब ये इथेनॉल किस में कन्वर्ट हो जाएगा? इथेनोइक एसिड में। तो बात समझ में आ रही है, इथेनॉल को इथेनोइक एसिड में कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बोर्ड्स का। The answer is by using alkaline potassium permanganate और you can say acidified potassium dichromate. अगर आप बेसिक, अल्कलाइन मतलब बेसिक, बेसिक मीडियम का कुछ लेना चाहते हो एज अ रीएजेंट, तो आपको लेना चाहिए K M N O four. K M N O four किसका फॉर्मूला है? पोटेशियम परमैंगनेट का, ओके। लेकिन अगर आप एसिडिक मीडियम लेना चाहते हो तो आपको लेना चाहिए potassium dichromate. K two C R two O seven formula पता होना चाहिए। K M N O four is potassium permanganate and, K two C R two O seven is potassium dichromate. बात समझ में आई? तो these are called oxidising agents. Oxidising agent क्या होता है? ऐसे एजेंट्स जो ऑक्सीजन ऐड करते हैं किसी कंपाउंड में, उनको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का नाम दिया जाता है। तो ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन में पूछता है कि इथेनॉल को इथेनॉइक एसिड में कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है, तो Oxidation के थ्रू कन्वर्ट किया जा सकता है। अब हम आते हैं एडिशन रिएक्शन में, that is the third chemical property of carbon compounds. Addition reaction क्या होता है बच्चों? ये जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, जब वो निकल और हाइड्रोजन की प्रेजेंस में, आप nickel, what is nickel? Nickel acts as a catalyst. बच्चे कैटलिस्ट क्या होता है? कैटलिस्ट्स आर दो सब्सटेंसेस जो कि केमिकल रिएक्शन में यूज किए जाते हैं ताकि उस केमिकल रिएक्शन की स्पीड या तो बढ़ जाए या तो घट जाए। तो बढ़ाने के लिए अलग कैटलिस्ट्स होते हैं, घटाने के लिए अलग कैटलिस्ट्स होते हैं। बात समझ में आई? तो अब एडिशन रिएक्शन में कौन से कैटलिस्ट्स का यूज़ किया जाता है? या तो आप निकल यूज़ कर लो, या तो एक और कैटलिस्ट होता है जिसको कहते हैं पलेडियम, आप पलेडियम भी यूज़ कर सकते हो। तो ये दोनों आपको पता होने चाहिए। तो ये एडिशन रिएक्शन से क्या होता है, एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन सैचुरेटेड में कन्वर्ट हो जाता है। अब अनसैचुरेटेड का मतलब क्या है, या तो डबल बॉन्ड हो या तो ट्रिपल बॉन्ड हो, वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सिंगल बॉन्ड में। तो जैसे कि अब यहाँ पे इन्होंने एग्जाम्पल लिया है, हमारे पास एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, जब इसको nickel as a catalyst is used and hydrogen gas की प्रेजेंस में इसको ट्रीट किया जाता है तो वो क्या बन जाता है, एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में बन कन्वर्ट हो जाता है। तो अनसैचुरेटेड से सैचुरेटेड अगर बनाना है तो ये बेस्ट रिएक्शन है। रिएक्शन का नाम क्या है, एडिशन रिएक्शन। और ये रिएक्शन का एप्लीकेशन क्या है, ये बहुत ज़रूरी है। It is used in the hydrogenation of vegetable oils. Hydrogenation of vegetable oils, अब ये क्या है, इसका बेसिकली मतलब ये है वेजिटेबल ऑयल्स जो कि अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स कंटेन करते हैं वो किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, एनिमल फैट्स में। एनिमल फैट्स के अंदर सैचुरेटेड कार्बन चेन्स होती हैं, ठीक है। <coughs> दैट इज़ वाई, अब ध्यान से देखो, एनिमल फैट्स ना जिनके अंदर सैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं, they are said to be harmful for health, ठीक है। लेकिन ये जो ऑयल्स होते हैं जिनके अंदर अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं, ये ओके होते हैं, इसीलिए they should be chosen for cooking. लेकिन अगर हम एनिमल फैट्स लें तो obviously they are harmful for health. Why? Because इसके अंदर सैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं जो कि it's not good for health. लेकिन अगर हम वेजिटेबल ऑयल की बात करें तो उसके अंदर अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं and that should be chosen for cooking. तो ये जनरल आपको पता होना चाहिए। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि हाइड्रोजनेशन ऑफ वेजिटेबल ऑयल। अब इसका हाइड्रोजनेशन एक और इसलिए भी नाम दिया गया है क्योंकि आप एच टू को भी ऐड करो ना, इसलिए hydrogenation of vegetable oil. Vegetable oil क्योंकि अनसैचुरेटेड है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एनिमल फैट में, जो कि सैचुरेटेड होता है। बात समझ में आई। अब हम आते हैं Substitution Reaction.
Substitution Reaction होता है in the presence of sunlight. क्या किया जाता है? क्लोरीन को ऐड किया जाता है हाइड्रोकार्बन में, और ये काफ़ी तेज़ रिएक्शन होता है। अब क्लोरीन क्या करता है, आपको पता है हाइड्रोकार्बन में कार्बन होते हैं और हाइड्रोजन होते हैं। हाइड्रो, हाइड्रोजन एटम्स को एक एक करके रिप्लेस करता रहता है या कहो सब्सटीट्यूट करता रहता है क्लोरीन का एटम, और इसीलिए इसको कहते हैं Substitution Reaction, क्योंकि एक एटम किसी और एटम की जगह ले रहा है, उसकी जगह सब्सटीट्यूट कर रहा है। जैसे कि इस केस में क्लोरीन हाइड्रोजन की जगह ले रहा है, क्लोरीन H को यानी हाइड्रोजन को सब्सटीट्यूट कर रहा है, इसीलिए इसको Substitution Reaction का नाम दिया गया है। क्या बात समझ में आती है? इसका रिएक्शन भी आपको पता होना चाहिए। सी एच फोर में आप सी एल टू डालोगे तो क्या बनेगा? C H three C L, ठीक है, एंड साथ में हमारे पास एच सी एल भी है, क्लोरोमीथेन। मीथेन में आप क्लोरीन डालोगे तो क्या बनेगा? C H three C L, chloromethane, और साथ में आपके पास एच सी एल भी है। So in the presence of sunlight only it happens. Okay, now with this I stop it here and I will cover the next portion in the next video so that video ज़्यादा लंबी ना हो जाए। So I will meet you then, take care and all the very best. Please make good notes.